Hello everyone, फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Vedic Academy पे। आज हम NEET HUNTER 2020 में जो प्रीवियस ईयर कर रहे थे उसके सेकंड लास्ट स्टेप पे है 2019 के, और उसी जोश के साथ फाइनली कंप्लीट करने वाले हैं। थोड़ा टाइम लगा है लेकिन कर रहे हैं। और जो बच्चे मुझे नहीं जानते उनके लिए I am Prem Choudhary, faculty of BIOLOGY at Vedic Academy. तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी दिक्कत के। NEET 2019 BIOLOGY question paper with solution based on NCERT part fifth. Based on NCERT वाला जो वर्ड है यहाँ पे जो है बार बार मैं एम्फेसाइज करता हूँ, आपको ये फील हो गया होगा और नहीं हुआ तो फील हो जाएगा जल्दी। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो इसमें स्टार्ट करते हैं 151, a gene locus has two alleles A comma small a. If the frequency of dominant allele is A capital A is 0.4, then what will be the frequency of homozygous dominant, heterozygous and homozygous recessive individual in the population? देखिए बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, ट्रेंडिंग क्वेश्चन, वर्ड सुना है ना आपने, ट्रेंडिंग, ट्रेंडिंग क्वेश्चन है आपके। आ, इस बार के जो अभी ट्वेल्थ का जो बोर्ड गया था उसमें प्री बोर्ड में भी क्वेश्चन थे, इवन अलग-अलग एग्जाम में भी आए हुए हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल है थोड़ा, लेकिन इसके बावजूद भी आंसर गलत करते हैं। NCERT में होने के बावजूद हिंट दिए पूरे NCERT में, सॉल्व करके नहीं दिया लेकिन हिंट दिए, ठीक है। तो आपने यहाँ पे ये 141 क्वेश्चन के लिए आपने एक वर्ड सुना होगा, Hardy Weinberg, class twelfth chapter evolution. अगर पेज नंबर की बात की जाए 137 पेज नंबर NCERT में दिया हुआ है क्लास ट्वेल्थ में कि हार्डी विंगबर्ग भाई साहब कहते हैं कि P, sorry just a minute, P plus Q is equal to 1 होता है, ठीक है। अब ये टाइप तो हो नहीं रहा बट कोई नहीं, समझने की कोशिश करते हैं। P plus Q is equal to 1 होता है, तो यहाँ पे P को मान लीजिए कैपिटल A और Q को मान लीजिए छोटा है, तो यहाँ पे पहले कैपिटल A की वैल्यू को दे रखी है 0.4, तो ऑब्वियसली 1 बनाने के लिए छोटे की वैल्यू क्या, वैल्यू क्या होगी 0.6। यहाँ तक क्लियर, कोई दिक्कत? बड़े की वैल्यू 0.4, छोटे की वैल्यू 0.6, ये तो हमें फ्रिक्वेंसी पता चल गया। लेकिन ये मांग रहा है क्वेश्चन, क्या मांग रहा है देखिए, हाईलाइट करता हूँ वर्ड, ये मांग रहा है homozygous dominant, heterozygous dominant, homozygous recessive individual, ठीक है। तीन आंसर मांग रहा है actually, homozygous dominant, heterozygous and homozygous recessive individual in population मांग रहा है। और आपको साथ में एक और फॉर्मूला याद होना चाहिए, P square plus two P Q plus Q square is equal to one.
पी स्क्वायर पूरा शो करता है homozygous dominant, two P Q show करता है हेट्रोजाइगस डोमिनेंट, होमोजाइगस डोमिनेंट, अ, रेसेसिव मतलब क्यू स्क्वायर। तो यहाँ पे सिंपल हो गया A square two A two A small A और ए छोटा ए स्क्वायर, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो हमने ए की वैल्यू पता है पॉइंट फोर, तो पॉइंट फोर का अगर स्क्वायर करेंगे, पॉइंट फोर को, अ, पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा पॉइंट वन सिक्स, ठीक है। पॉइंट सिक्स सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे, पॉइंट सिक्स पॉइंट सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा zero point three six, zero point three six. तो यानी कि आपके इतने करने से आपको दो ऑप्शन दिख गए, यानी कि आपके पास टू है और थ्री है। अब इसमें से बात आती है बीच वाले बच्चे, ये दिक्कत हो जाती है। फॉर्मूला है टू पी क्यू, यानी कि two capital A small A, multiply करोगे two into point four into point six करोगे तो आंसर आएगा पॉइंट फोर एट, तो इसका आंसर हो जाएगा पॉइंट ओ थर्ड आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा। देख लेते हैं एक बार आंसर। आंसर एकदम करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। और NCERT में देखिए फॉर्मूला भी दे रखा है इवोल्यूशन वाले चैप्टर में आपका पेज नंबर 137 पे क्लास ट्वेल्थ NCERT, ठीक है। पी स्क्वायर क्या डिनोट करा सारी चीज़ें, और नाम क्या है, हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल नाम है इसका, कोई दिक्कत नहीं। Next, which of the following is true for golden rice. वाह रे वाह, बहुत अच्छा वर्ड, मतलब NCERT ने ये क्वेश्चन दे दिया, बहुत अच्छी बात है। NCERT यही करता है, शब्द है, शब्द भले NCERT के, लेकिन डिटेल नहीं लिखा हुआ, बड़ा ही छुपा के। मतलब मैं अगर पूछना चाहूँ बच्चों से गोल्डन राइस लिखा है क्या, तो ढूंढते रह जाएँगे, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। आंसर नहीं लिखा लेकिन गोल्डन राइस लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप सिंपली गोल्डन राइस के लिए क्या याद कर सकते हैं, आप गोल्डन राइस के लिए याद कर सकते हैं कि एक नॉर्मल राइस में हमने बैक्टीरिया का जीन डाला, एक नॉर्मल राइस में हमने बैक्टीरिया का जीन डाला और एक मेज का जीन डाला। मेज के लिए यहाँ पे जो वर्ड लिखा है ये लिखा है डैफोडिल, डैफोडिल वर्ड लिखा है, जिसके चक्कर में देखो तीन पॉइंट, हमने बैक्टीरिया का जीन डाला, हमने मेज का जीन डाला किसमें, राइस में। इससे क्या हुआ, एक तो उसका विटामिन ए का क्वालिटी बहुत अच्छा हो गया, और साथ ही आपको याद रखना है इसी के चक्कर में उसका जो कलर है वो कैसा होगा, yellow colour, golden colour, yellowish colour होता है तो उससे गोल्डन कलर वो हो जाता है। तो ये तीन चार बातें आपको याद रखनी है। तो इसका डायरेक्ट आंसर याद कर लीजिए, याद कर लीजिए, लिख लीजिए NCERT में, ठीक है। क्या है आंसर, फर्स्ट। बाकी देख लेते हैं एक बार। 152 का आंसर है फर्स्ट, और page number two zero, oh sorry, T two one six, biotech, biotech class twelfth में 216 में NCERT में क्वेश्चन के फॉर्म में दिया है। उसने खुद कहा है कि हाँ भाई इंटरनेट से ढूंढ लीजिए क्या होता है ये, समझ में आया। तो अब इसे NCERT से बाहर का कहें अंदर का पता नहीं, बट पढ़ना आपको ही है, ठीक है, समझ में आया, याद रखिए।
Next 153, Pinus seed can not germinate and established without fungal association, यानी कि जो पाइनस की सीड है वो बिना फंगल एसोसिएशन के जर्मिनेट नहीं कर सकती। ऐसा क्यों, क्या रीजन है और क्या ऑप्शन दिए उन्होंने इतने सारे? तो अगेन NCERT के एज इट इज लाइन कहीं जाने की जरूरत नहीं है आपको, इसका डायरेक्ट आंसर जो दिया हुआ है ये रहा, ऑब्लिगेट एसोसिएशन। ऑब्लिगेट यानी कि फिक्स, रहना है तो उसके साथ रहना है वरना नहीं रहना है, सिंपल वर्ड का मतलब। यानी कि पाइनस का फिक्स है कि वो जब, अ, फंगी के साथ रहेगा, माइकोराइजा एसोसिएशन बनाएगा, तभी सीड जर्मिनेट करेगा और अपनी सारी जो भी डिमांड है वो पूरी करेगा। तो इसका आंसर होना चाहिए मेरे हिसाब से सेकंड, 153 का सेकंड आंसर। और NCERT में डायरेक्ट दे रखा है, अगर बात की जाए क्लास इलेवेंथ में पेज नंबर 63, सॉरी ये गलत हो गया एक्चुअली, पेज नंबर अगर बात करें तो ये डायरेक्ट दे रखा है पेज नंबर 186, 63 नहीं, पेज नंबर 186 क्लास इलेवेंथ में दे रखा है। और ये देखो लाइन यहाँ एज इट इज लिखी हुई है, पाइनस भैया जर्मिनेट नहीं कर सकते, स्टैब्लिश नहीं कर सकते, क्योंकि उनका कौन सा रिलेशन है, ऑब्लिगेटरी। ऑब्लिगेटरी मतलब फिक्स, जीना है तो इनके साथ जीना है वरना नहीं जीना है, समझे। Next 154, which of the following features of genetic code does not allow bacteria to produce human insulin? Does not नहीं, sorry, does allow, actually allow करता है bacteria to produce human insulin by the, by recombinant DNA technology. देखो सिंपल इन्होंने बोला कि हम बैक्टीरिया के जीन, मतलब ह्यूमन का जीन, बैक्टीरिया के जीन, सारी चीज़ें मिक्स करके एक दूसरे में, यानी कि जो फीचर है जेनेटिक कोड वाले वो बैक्टीरिया में भी अलाउ कर रहा है, ह्यूमन में भी अप्लाई कर रहा है। और इसके लिए सिंपल अगर वर्ड की अगर बात करें तो इसके लिए सिंपल वर्ड है जेनेटिक कोड हमेशा यूनिवर्सल होता है। आपने जेनेटिक कोड के बहुत सारे पॉइंट पढ़े होंगे, ambiguous, unambiguous, specific, degenerative, universal, non punctuation, सारे वर्ड पढ़े होंगे। लेकिन यहाँ पे जो अच्छा वर्ड है ये कि बैक्टीरिया में जीन हो चाहे किसी में भी जीन हो, वो जीन वही काम कर रहा है, जेनेटिक कोड की बातें फॉलो कर रहा है। तो इसका आंसर होना चाहिए थर्ड, एकदम सही। और वही लिखा है द कोड इज यूनिवर्सल, जो जेनेटिक कोड होता है यूनिवर्सल होता है, बैक्टीरिया से लेके ह्यूमन तक। एग्जाम्पल भी दे रखा है U U U, genetic code phenyl alanine ही बनाएगा, लेकिन कुछ एक्सेप्शन होते हैं। लेकिन डायलॉग यहाँ पे आपको याद रखना है कि बैक्टीरिया से लेके ह्यूमन तक अगर यू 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 प्रेजेंट है किसी भी ऑर्गेनिज्म में तो वो हमेशा क्या बनाएगा, फिनाइल एलानाइन बनाएगा। और NCERT का क्वेश्चन है पेज नंबर 112 क्लास 12, क्लास 12 पेज नंबर 112 जाके देखिए। मैं तो कह रहा हूँ पूरा ये जो पॉइंट्स दे रखे जेनेटिक कोड का, इसे तो याद कर लीजिए, अनएम्बिगुअस एम्बिगुअस सारी बातें।
नेक्स्ट करते हैं, which of the following sexual transmitted disease is not completely curable, यानी कि इसमें से कौन से ऐसे डिजीज है जो कंप्लीटली क्यूरेबल नहीं हो सकते। और आपको अगर आपने डिटेल नहीं पढ़ रखी होती है तो NCERT आपको सपोर्ट करने के लिए NCERT ने लाइन लिखी है NCERT में, कहीं कुछ दिक्कत नहीं है, आपको सारी लाइन NCERT लिख के देता है कि आपको यहाँ से सपोर्ट मिलेगा, यहाँ से मिलेगा। तो फिलहाल इसकी अगर बात की जाए तो इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा जेनिटल हर्प्स, NCERT में दिया हुआ है, देख लेते हैं एक बार चैप्टर थ्री आंसर एकदम सही आंसर है। अगर पेज नंबर की बात की जाए तो सिक्सटी थ्री पेज नंबर, चैप्टर का नाम क्लास ट्वेल्थ का रिप्रोडक्टिव हेल्थ, देख लीजिए इसमें लिखा हुआ है तीन जेनेट हेपेटाइटिस बी, जेनेटिक हर्प्स और एच आई वी इन्फेक्शन, जो बाकी सारी चीज़ें क्यूरेबल हो सकती है लेकिन ये क्यूरेबल नहीं हो सकता, एक्सेप्ट भी लिखा है ना, ठीक है, याद कर लीजिए भाई तीन बीमारी नहीं होगी, हेपेटाइटिस बी, जेनिटल हर्प्स और एच आई वी इन्फेक्शन, ये तीनों की तीनों चीज़ें क्यूरेबल नहीं होगी। NCERT class twelfth page number sixty three chapter four. Next, which of the following statement is incorrect. कुछ मिला नहीं तो मेरे को अच्छा वर्ड लगा इनकरेक्ट, तो पहले इसे ही हाईलाइट करेंगे हम तो। हाँ जी, तो ये, ये रहा इनकरेक्ट वर्ड। अब इसमें बोलता है कि viroid lack of protein coat, virus are obligate parasite, infective consist, uh, constituent in virus is the protein coat, prions consist, consist of abnormal folded protein. ठीक है, तो देखते हैं, पढ़ते हैं। Viroid lack of proton, protein coat, एक तो एकदम सही बात है, मुझे याद है कि हम, अ, वायरॉइड में प्रोटीन नहीं होता और प्रियॉन्स में प्रोटीन होता है सिर्फ। ठीक है, यानी कि वायरॉइड सिर्फ अपनी जेनेटिक मटेरियल से जिंदगी गुजारने की कोशिश करता है और प्रियॉन्स अपनी जिंदगी किससे गुजारने की कोशिश करता है, प्रोटीन से। ठीक है, पी से प्रियॉन, प्री से प्रोटीन, प्रोटीन उसके साथ रह गया, वायरस के साथ जेनेटिक जेनेटिक मटेरियल रह गया। वायरस आर ऑब्लिगेट पैरासाइट्स, एकदम सही, अभी थोड़ी देर पहले वर्ड बताया, ऑब्लिगेट मतलब फिक्स। आपको पता है कि वायरस किसी पे लिविंग के साथ रहेगा तभी अपनी लाइफ पूरी कर पाता है, वरना नहीं कर पाता, तभी तो उसे नॉन लिविंग लिविंग बोलने में दिक्कत हो रही है हमें। ठीक है, उसके बाद लिखा है कि infex-, infective constituent of virus is the protein coat. Virus में प्रोटीन कोट इन्फेक्शन फैलाता है, तो ये गलत बात है, क्योंकि वायरस में दो चीजें होती है, जेनेटिक मटेरियल और प्रोटीन कोट। प्रोटीन कोट तो कभी भी आपने इन्फेक्शन पढ़ा है, जैसे कि एचआईवी का इन्फेक्शन पढ़ा है, ठीक है, उसमें क्या होता है, प्रोटीन कोट बाहर रह जाता है, सिर्फ जेनेटिक मटेरियल अंदर जाता है, तो जेनेटिक मटेरियल इन्फेक्शियस एजेंट है ना, तो इसमें ये वर्ड इन्होंने गलत लिखा है, बाकी आगे भी पढ़ेंगे हम तो पूरा पढ़ के मानेंगे। अब प्रायंस में फोल्डेड प्रोटीन होता है, कोई दिक्कत नहीं, तो आंसर इसमें होना चाहिए कुछ थ्री।
देख लीजिए। हाँ जी, एकदम करेक्ट आंसर है, कोई दिक्कत नहीं है। 156, अ, क्वेश्चन है, ठीक है। लिखा भी यहाँ पे वायराइड के बारे में लिखा हुआ है, जैसे भी यहाँ पे लिखने की कोशिश की है। अगर बात की जाए तो क्लास इलेवेंथ, क्लास इलेवेंथ का जो चैप्टर है सेकंड बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का जो लास्ट पेज है, पेज नंबर की बात की जाए तो 27 पेज नंबर पे सारी डिटेल लिखी हुई है, ठीक है। मैं वायरॉइड की यहाँ पे तारीफ कर दे रहा हूँ क्योंकि आपको साथ में वायरॉइड भी पढ़ना है। अ, वायरॉइड स्मॉलर देन वायरस होता है, इसने potato spindle tuber disease cause किया, ये बात लेके चले। इसके पास फ्री आरएनए होता है, ठीक है। वायरॉइड के पास आरएनए, प्रियॉन्स के पास प्रोटीन, ठीक है, इसके पास, और इसका वेट वगैरह कम होता है। क्लियर, यहाँ तक कोई दिक्कत? एक एक पॉइंट है, जितना हो सके क्वेश्चन में से आंसर समझने की कोशिश करो, याद करने की कोशिश करो कि हमने जो पढ़ा है उसे एनालाइज करके यहीं से याद करेंगे, यहीं से जितना कर पाए। Next again my favourite chapter, chapter 4, match the following 157 question, question number, match the following organisms with their respective characteristics, ठीक है। अब ये वर्ड उनको सही से पता चलेगा जिन्हें ना हर फाइलम, पॉरीफेरा से लेके कॉर्डेटा तक सारे फाइलम एक एक, उसमें जो खास खास वर्ड है, जैसे मैं पढ़ाता हूँ, पहले मैं जनरल चीज़ें पढ़ाता हूँ, फिर उसमें से जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो पढ़ाता हूँ। तो ये सारे आंसर उनको मिल जाएँगे जिन्होंने हर फाइलम के एक एक खास खास वर्ड, हर फाइलम में कोई ना कोई खास वर्ड है, हर ऑर्गेनिज्म की कोई ना कोई खास बात है, उस, उसको पढ़ा हुआ है। तो इसको अगर मैच करने की कोशिश करें तो पाइला, पाइला की अगर बात की जाए तो ये हो गया, एक मिनट, हाँ जी, तो पाइला की बात की जाए तो पाइला में होता है रेडुला, यानी कि दांत लाइक। बॉम्बिक्स, बॉम्बिक्स की बात की जाए तो यानी कि ये, अ, आर्थ्रोपोडा में आता है तो इसका मालफिजन ट्यूबुल हो जाएगा। प्लूरोब्रेसिका, ठीक है, ये अगर बात की जाए तो ये पूरा जो क्या था हमारे पास टीनोफोरा, उसका नाम दे रखा है यहाँ पे। कॉम्प्लेट होता है उस पर, 8 कॉम्प्लेट होती है, लाइनिंग होती है उसके ऊपर, मुझे याद है। टेनिया, टेनिया यानी कि प्लेटी हेलमिन्थिस, प्लेटी हेलमिन्थिस में वर्ड लिखा है फ्लेम सेल, तो आंसर हो गया हमारा third fourth second one, third fourth second one, ये रहा, बहुत बढ़िया, ये रहा, सेकंड होना चाहिए इसका आंसर, देख लेते हैं एक बार। हाँ जी एकदम करेक्ट, कोई दिक्कत नहीं। तो इसे मैंने बताया था पहले भी, फोर्थ चैप्टर पढ़ने का बेस्ट तरीका, आप टेबल पढ़िए फोर्थ चैप्टर के लास्ट, और उसके बगल में उसकी खास खास बातें लिख लीजिए। पूरा चैप्टर एकदम मतलब, अ, 10 मिनट का कुछ चैप्टर रह जाएगा, रिवीजन करते वक्त, समझते वक्त, हर टाइम, लेकिन डिपेंड करेगा आप पे, आपने उसे किया कि नहीं। नेक्स्ट ई एस टी एस यानी कि expressed sequence tract refers to, again NCERT का वर्ड, कहीं जाने की जरूरत नहीं, NCERT.
तो ई एस टी एस ये वर्ड है, gene expressed as R N A, polypeptide expression, D N A polymerism, novel D N A sequence. इतना ज़्यादा ऑप्शन अगर किसी ने नहीं पढ़ी है लाइन तो वो तो ऐसे ही छोड़ देगा या तुक्का मारेगा, गलत तो करेगा ही ना। तो ये अगेन NCERT की लाइन है और ये है, इसका आंसर की बात की जाए वन होना चाहिए इसका आंसर, देख लेते हैं। ठीक है, 158 क्वेश्चन अगर, अ, बात की जाए क्लास ट्वेल्थ में 119, क्लास ट्वेल्थ में 119 पेज नंबर पे लिखा हुआ है आपके, ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है कि expressed as RNA refer to as the express sequence tag, ठीक है, ज़्यादा हीरोगिरी नहीं, ठीक है। Next, next 159, which of the following statements is incorrect, यानी कि इसमें से कौन सी चीज़ इनकरेक्ट है, ठीक है। तो सबसे बढ़िया वर्ड क्या है यहाँ पे, इनकरेक्ट, हाईलाइट करो, कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे इनकरेक्ट की अगर बात कर रहा है तो देखते हैं क्या लिखा है, morels and truffles are edible delicious, एकदम सही है। एक्चुअली पहले बफल्स लिखा होता था NCERT में, ठीक है, ये दोनों खाने वाले फंगी है, कोई दिक्कत नहीं। Clavi, Claviceps is a source of many alkaloid like LSD, ये भी सही लिखा है, NCERT की सारी बातें। कोनोडिया आर प्रोड्यूस एक्सोजिनस और एस्कोस्पोर्स एंडोजिनस, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। Yeast have filamentous body with long thread like hyphae. अब यहाँ पे जो वर्ड गड़बड़ कर गया ना, ये फिलामेंटस कर गया, तो इसके अंदर इसलिए इसका फोर्थ होना चाहिए। और देखो ये जो सारे ऑप्शन आपने पढ़े अभी, ये सारे ऑप्शन कहाँ के हैं, फंगी के नाम अगर आपको याद है, मॉरल्स, क्लेविसेप्स, कॉनिडिया, ईस्ट, फंगी वाला चैप्टर है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके साथ अगर बात करें तो, अ, second chapter class eleventh biological classification में दे रखा है। अगर पेज नंबर की बात की जाए तो पेज नंबर है 23, देख लेते हैं एक बार। हाँ जी, फोर्थ ऑप्शन एकदम ठीक। और आपको क्या बताया जाए कि ये ईस्ट हमेशा यूनिसेलुलर होता है, ये तो बात सबको पता है, ठीक है, फंगी की कैटेगरी में होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है 160, match the column, match the column second. Okay, करते हैं कॉलम। देखिए अब ये भी है एक पर्टिकुलर लाइन से नहीं है, एक पर्टिकुलर पैराग्राफ से नहीं है, यहाँ आपको खुद अपनी बुद्धि चलानी पड़ेगी, ठीक है। मैं करता हूँ। सेप्रोफाइट यानी कि जो सड़े गले पे डिपेंड रहते हैं, ज़्यादातर कौन रहता है, फंगी और अलगे रहता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। नहीं नहीं, डिकम्पोजिशन जो सड़े गले पे डिपेंड रहते हैं, यानी कि इसका होना चाहिए सेकंड, ठीक है। पैरासाइट, पैरासाइट, अ, किसके ऊपर पैरासाइट होता है, पैरासाइट होता है, अ, लिविंग और प्लांट और एनिमल पर, यानी कि ये रहा plant and animal. Lichen, lichen तो दो चीज़ों मिलके बना होता है, कहाँ ऑप्शन, हाँ जी पहला ऑप्शन है ये रहा। फिफ्थ माइकोराइजा, अलगे और फंगी।
तो हमारा आंसर हो जाना चाहिए सेकंड, थर्ड, फोर्थ, वन। देख लेते हैं कहाँ पे, यहाँ पे सेकंड, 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 हाँ सेकंड, थर्ड, फोर्थ, वन, ये मिल गया मुझे आंसर। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर पैराग्राफ से नहीं है, इसके लिए आपको एक जनरल नॉलेज होना चाहिए कि सैप्रोफाइट सड़े गले पर डिपेंड करता है, पैरासाइट किसी न किसी पर डिपेंड रहता है, लाइकिन की बात की जाए तो वो भी एसोसिएशन में रहता है, माइक्रोराइजा की बात की जाए तो वो भी एसोसिएशन में रहता है, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, तो फोर्थ का ये हो गया और सी का थर्ड हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, देख लेते हैं एक बार आंसर। हाँ जी, फोर्थ आंसर है, कोई दिक्कत नहीं। Next favourite, hats off to this question, realising कि अगर आपने NCERT नहीं की तो कुछ नहीं किया। जैसे कि लास्ट टाइम आपको याद है लेक्टिन वाला क्वेश्चन इसी पेपर में आया हुआ है टू थाउजेंड उन्नीस, अ, नाइनटीन में। अच्छा है पेपर, अगर आपके कम नंबर आ रहे तो ये आपकी गलती है अगर आपने NCERT नहीं पढ़ी है। NCERT की एक एक चीज, कितने क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन बाहर से आए, पाँच क्वेश्चन बाहर से आएँगे। अब इसकी वजह से ये थोड़ी कि आप मोटी मोटी बुक पढ़ना चालू कर दिया, कोई भी बुक, कोई दोस्त आपको कह रहा है कि हाँ मुझे ये पढ़ना है तो ये पढ़ना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। NCERT ग्रंथ है, NCERT पढ़ो, सबका अपना अपना तरीका है, पढ़िए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक पे, ज़्यादा बाहर नहीं जाने का। ठीक है, यहाँ लिखा है which of the following, uh, glucose transporter is insulin dependent. ठीक, ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर इंसुलिन डिपेंडेंट। देखो सबसे पहले यहाँ जो वर्ड लिखे जितने भी, GLUT first, GLUT second, GLUT third, GLUT four, NCERT में जो वर्ड दिया हुआ है और NCERT का ही आंसर है ग्लूट फोर। देखो ग्लूट फोर में ये जो ग्लूट वर्ड है, इस ग्लूट का मतलब होगा ग्लूकोज और टी मतलब हो गया ट्रांसपोर्टर, यानी कि किसी मेम्ब्रेन से क्रॉस कराने के लिए कोई, अ, चैनल तो चाहिए ना, तो उस चैनल का नाम है ग्लूट फोर। ठीक है, इसकी अगर बात की जाए तो प्रोटीन वगैरह से चैनल बना हुआ है। ठीक है, और ये सारे जितने भी ग्लूट फोर है, अराउंड, अराउंड फोर्टीन, फोर्टीन फिफ्टीन टाइप होते हैं ग्लूट फोर्टीन, अ, ग्लूट के। फिलहाल हमें ग्लूट फोर पे ध्यान देना है कि ग्लूट फोर, अ, ऐसी जगह पे होता है जहां पे इंसुलिन जब तक नहीं आएगा ग्लूकोज को क्रॉस नहीं कराएगा। तो इंसुलिन जब ग्लूट फोर को सिग्नल देगा किसी भी मेम्ब्रेन पे, जैसे कि मान लो मुझे ग्लूकोज को स्टोरेज कराना है एडिपोज में, ठीक है, एडिपोज में मुझे ग्लूकोज को स्टोर कराना है, तो ग्लूकोज खड़ा है बाहर, एडिपोज बैठा हुआ है, कह रहा है कि जब तक आप, अ, इंसुलिन से परमिशन नहीं लोगे, यानी कि इंसुलिन पर, इंसुलिन किसको परमिशन देगा, वो जो गार्ड वहां पे बैठा है एडिपोज पे उसको देगा और फिर वो ग्लूकोज को अलाउ करेगा। तो इसलिए ग्लूट फोर है, ये ऐसा, अ, ट्रांसपोर्टर है ग्लूकोज का जो कि इंसुलिन डिपेंडेंट है। तो आंसर इसका ग्लूट फोर ही है, कोई दिक्कत नहीं, मैं तो आपको मटेरियल समझा रहा था। ठीक है, तो 161 का 4 और NCERT का ही क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे इस टेबल में GLUT four enables the transport into the cells, Tra-, enables glucose transports into the cells, ये सारी बातें दी है। और कहाँ का है पता है, NCERT का है, अगर बात की जाए biomolecule class eleventh page number 147, biomolecule class eleventh page number 147 पे एज इट इज टेबल दे रखी है, कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं, ठीक है। और बाकी ये सारी चीज़ें जान पहचान की है। अगर सबसे अच्छा और इसमें से याद करने का मूड है तो दैट इज कोलेजन। कोलेजन याद रखिए कि इंट्रासेलुलर सब्सटेंस होता है और बहुत ज़्यादा होता है। बाकी सारे वर्ड्स आप जान पहचान है आपके, तो इसमें ज़्यादा वो नहीं करेंगे time. Next, which of the following immune responses is responsible for the rejection of kidney graft? यानी कि किडनी ग्राफ्ट को रिजेक्शन करने के लिए कौन सा इम्यून रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिबल होता है? अब इम्यून रिस्पॉन्स है तो इन्होंने काफ़ी सारे इम्यून रिस्पॉन्स कर दिया, auto immune response, humoral immune, immune response, inflammatory immune response, cell mediated immune response, ये सारी रिस्पॉन्स लिख दिए हैं इन्होंने यहाँ पे, ठीक है। ऑटो इम्यून रिस्पॉन्स क्या होता है कि वो अपने वाले सेल्स को ही पहचानने में दिक्कत कर देता है। ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स क्या होता है, रिलेटेड टू एंटीबॉडी, बता रहा हूँ याद करते हुए चलो, ह्यूमरल, ठीक है। इन्फ्लामेटरी इम्यून रिस्पॉन्स यानी कोई भी अगर गड़बड़ होती है, कोई भी इन्फेक्शन होता है तो आपका इन्फ्लामेशन होने, होने लगेगा उस पार्ट पे, that is inflammatory immune response. Cell mediated immune response यानी कि सेल के लेवल पे वो चेक कर रहा है कि वो अपना बॉडी का पार्ट है किसी और का है, यानी कि ये जो सेल्स है जो कि सेल मेडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स में यूज होते हैं उनमें एबिलिटी होती है, ठीक है। एक्चुअली टी टाइप के सेल होते हैं, आपको पता होगा, ठीक है। उनमें एबिलिटी होती है, वो सेल्फ और नॉन सेल्फ में पहचान लेते हैं। जब तभी जब भी कोई और ऑर्गन आपकी बॉडी में डाला जा रहा है तो आपके से-, सेल पहचान लेंगे और उसको रिजेक्ट कर देंगे। तो इस पूरी इम्यूनिटी को बोलते हैं C M I, cell mediated immunity. तो बाकी आंसर देखते हुए चलते हैं 162 का। तो एक मिनट, क्लिक क्यों नहीं हो रहा, ठीक है। 162 का आंसर है 4, एकदम सही। और NCERT में लिखा है, कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। तो पेज, आ, तो ये लिखा कहाँ गया, आ, सेल्फ एंड नॉन सेल्फ में डिफ्रेंशिएट कर सकता है, क्लास ट्वेल्थ का है, ठीक है। सेल्फ और नॉन सेल्फ में डिफ्रेंशिएट कर देता है टी सेल, और जिसके चक्कर में हो जाता है clear. Next, use of artificial kidney, use of artificial kidney during haemodialysis may result in. अब देखो हीमोडायलिसिस क्या क्यों होता है, क्या होता है, आपको आपने आगे इसका डायग्राम टेंथ से, टेंथ वाले बच्चों, हाँ ट्वेल्थ में आगे होंगे सारे, मुझे पता है, देख लो बच्चों। ये वर्ड मैं उस समय ही बताया था टेंथ में भी और इवन इलेवेंथ में भी बताया आपको डिटेल में, ठीक है। तो किडनी 163 की अगर बात की जाए तो क्या क्या चीज़ें करता है, क्या रिजल्ट क्या आता है इसमें अगर बात की जाए तो पढ़ लेते हैं।
Nitrogen waste buildup in the body, nitrogen waste buildup in the body, non elimination of excess of potassium ion, reduce absorption of calcium from the gastrointestinal tract. Actually बात की जाए तो नाइट्रो, हीमोडायलिसिस की वजह से हमारी बॉडी में नाइट्रोजन वेस्ट बढ़ता नहीं है, तो ये तो गलत हो गया पहले ही, यानी कि एक गलत है। दूसरा, non elimination of excess potassium से ले-, लेना देना नहीं है, वो हमारा नाइट्रोजन बेस से काम करता है, यानी कि जितना ज़्यादा नाइट्रोजन बेस होगा उसको दिक्कत करेगा। सी क्या है, reduce the absorption of the calcium ion from the gastrointestinal tract, और ये एकदम सही है ये वाला, तो यानी कि सी जहाँ पे है वो आंसर होगा सी, ठीक है। सी दो जगह है, बी भी गलत है, अच्छा डी भी था यहाँ पे, ओके कोई नहीं, डी वाला क्वेश्चन हम देख लेंगे उसे, ठीक है। बाकी आंसर अगर करेक्ट करना चाहे तो यहाँ पे सी और डी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि डी मेंशन नहीं, लेकिन सी करेक्ट है और बी गलत है, इसके चक्कर में सी डी आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं एक बार, थ्री आंसर है क्या? हाँ जी थ्री आंसर है। और NCERT में पूरा डिटेल दे रखा है कि ये सारी चीज़ें होती है। नाइट्रोजन वेस्ट यूज होता है, डायलिसिंग फ्लूइड यूज होता है, नाइट्रोजन वेस्ट इसमें एब्सेंट होता है जिसके चक्कर में एब्जॉर्ब हो जाता है, एंटी हेपेरिन यूज किया जाता है, ठीक है, सारी बातें किडनी वाले चैप्टर में दे रखा है आपके एक्सक्रीशन चैप्टर क्लास इलेवेंथ। अगर पेज नंबर की बात की जाए तो two nine nine page number. Next, बहुत अच्छा क्वेश्चन, अच्छे अच्छे बच्चों ने गलत किया है क्वेश्चन, बहुत बड़े क्वेश्चन, शानदार, मजेदार। Which of the following statements is correct? Correct word highlight कर लिया, इतने सारे वर्ड ये क्वेश्चन करने के लिए जिस बच्चे ने डायग्राम बनाया, डायग्राम की प्रैक्टिस की है, और जिस बच्चे ने वहीं जो पैराग्राफ आई के सामने पूरा का पूरा लिखा हुआ है, अगर वो सही से किया हुआ है तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। और ये पूरा answer three two three page number NCERT class eleventh में लिखा है, page number three two three class number, uh, class eleventh में लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसमें करते हैं, cornea is an external trans-, transport, वही एलिमिनेशन वाले मेथड से करेंगे, protective proteinaceous covering of eyeball, सही है, एक्सटर्नल होता है, ट्रांसपोर्ट होता है, protective protein covering of the eyeball, पूरे का नहीं होता एक्चुअली, एक्चुअली पूरे का नहीं होता, तो इसलिए थोड़ा इसे गलत करेंगे। Cornea consist of dash tissue of elastin, अरे नहीं, ये इलास्टिन नहीं, रिपेयर भी नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता रिपेयर, वेस्कुलरिटी नहीं होती इसमें, वेस्कुलरिटी यानी कि ब्लड सप्लाई नहीं होती, और आपको याद रखना चाहिए कि जहाँ ब्लड सप्लाई होता है वहाँ पे वेस्कुलरिटी बहुत अच्छी होती है। कौन कॉन्वेक्स ट्रांसप्लांट, ये हाईलाइट हाईली वेस्कुलराइज, तो फिर ये गलत हो गया, ये लो भाई ये भी गलत है, ये लो। Cornea consist of dense matrix of collagen in the most sensitive portion of the Of the most sensitive portion of the eye. तो यानी कि इसका आंसर हो जाना चाहिए फोर्थ। हाँ जी, फोर्थ आंसर है इसका, एकदम सही, ठीक है। तो ये पैराग्राफ आप पूरा पढ़ लीजिएगा, आई का डायग्राम बना सकते हैं अगर टाइम है तो बना लीजिएगा एक बार, नहीं बना सकते तो पैराग्राफ को बार बार देख के NCERT को पढ़ पढ़ के आप क्लियर कर दीजिएगा। बाकी जो भी कॉर्निया की खास बात है यहाँ पे लिखी है, मिडल लेयर होता है, ठीक है, आगे वाले पोर्शन को स्क्लेरा बोलते हैं, कॉर्निया होता है, मिडल लेयर पोर्शन होता है, इंटीरियर पोर्शन होता है, डेंस टिश्यू होता है, बहुत सारी बातें लिखी है इसमें, पैराग्राफ पढ़ लेना। 323 पेज नंबर, क्लास 11th, ठीक है। Next 165 question, the frequency of recombination between genes, gene pairs on the same chromosome as a measure of the following distance between was explained by. अब देखो यहाँ पे कभी भी आपको gene frequency, frequency of recombination ये सारे वर्ड मिलते हैं तो आपको ये कहाँ पे ले जाते हैं, कहाँ पे ले जाते हैं, लिंकेज रिकॉम्बिनेशन वाला जो टॉपिक है, अगर बात की जाए पेज नंबर 83 NCERT क्लास 12th पे पूरा पैराग्राफ ले जाएगा। ले जाने के बावजूद भी थोड़ा इसमें गड़बड़ हो जाता है, ले जाने के बावजूद गड़बड़ हो जाता है। ये, ये दो साइंटिस्ट तो रिलेटेड नहीं है बिल्कुल भी, सटन बोवेरी और ग्रेगर जोहान मंडल, तो ये सब लोग तो बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है। रिलेटेड है टी एच मॉर्गन और अल्फ्रेड स्ट्रूवेंट, ठीक है। अगर, अगर बात की जाए तो दिक्कत यहाँ पे ये है कि ये जो शब्द पूछ रहे हैं यहाँ पे कि मेजर किसने दिया, देखो अगर पूरे अगर बात की जाए एक्सप्लेनेशन की तो एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन अगर, आ, फ्रिक्वेंसी ऑफ रिकॉम्बिनेशन ये सारी चीजें पूछा जाएगा तो T H Morgan is the best answer. लेकिन वहीं पूछा जाएगा कि मेजर किसने दिया, मेजर, तो इसका सिंपल आंसर आएगा अल्फ्रेड स्टुअर्ट स्टूवेंट, और ये NCERT में लिखा हुआ है तो इसका आंसर 3 हो जाएगा। हाँ जी 3 है। और NCERT में इनका नाम भी देखा, देखिए स्टूडेंट थे अल्फ्रेड स्टूडेंट, और इन्होंने मेजर ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी थी, यहाँ पे लिखा हुआ है, मेंशन है, ठीक है, सारी बातें यहाँ पे मिल जाए। मेजर किस ने दिया, सारी चीज़ें किसी ने की। तो NCERT है पेज नंबर 83 क्लास 12th, कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। Got it. Next question, so we are here, हमने फिनिश कर लिया फिफ्थ पार्ट 2019 का। थोड़ा स्लो रहा लेकिन इफेक्टिव रहा। कुछ नहीं आता था या फिर अप, आप अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं। जब भी आंसर, जब भी मैं क्वेश्चन बोलता हूँ तो आप पॉज कर लीजिए वीडियो को, चेक करिए मुझे आता है आंसर, क्या NCERT के चैप्टर जानता हूँ मैं। ये सारी बातें अपने आप से पूछिए, अपने आप से बात करिए कि हाँ भाई मेरे को ये आंसर आता है, चलो इसमें कॉन्फिडेंस है, इस वाले चैप्टर में होगा, तो जो चैप्टर के नाम बोलता हूँ आप रिलेट करिए उससे, ठीक है। ऑल द वेरी बेस्ट बच्चों। इस चैनल को, Vedic Academy यूट्यूब चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और सारे नीडी बच्चों को शेयर करिए। बाकी और कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन और नंबर पे आप मेंशन कर सकते हैं। उन सबसे रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी अच्छा क्वेश्चन लगेगा तो मैं सारे बच्चों से शेयर करूंगा, कोई दिक्कत नहीं। ज्ञान हमें बांटना चाहिए। Okay, all the best, enjoy.
We're only young once, young once, but we live for it, we die We live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live.